हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के विज्ञान से संबंधित सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। आज हम विज्ञान के प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित उन प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पिछले साल के पेपरों में, जैसे 2023, 2022, 2020, 19, 18, 17, 2016, 2015 में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आज कुछ इसमें ऐसे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी लिए गए हैं जो आपके 2024 में होने वाले बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी प्रश्न सेम टू सेम आएंगे। फ्रेंड्स, आपसे बस इतना निवेदन करते हैं कि आप एक नोट्स बना के इन प्रश्नों को वहाँ पे अच्छी प्रकार से लिख लीजिए, जिससे आप कम से कम समय में इन प्रश्नों का रिवीजन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने पहला सवाल है कि दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, प्रत्येक प्रश्न का चार ऑप्शन इसके सामने हैं और जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, इसका ऑप्शन है समतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, उत्तल दर्पण का, अवतल दर्पण का, या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, जब दाढ़ी बनाया जाता है तो जो हम दर्पण का प्रयोग करते हैं वो दर्पण आपका उत्तल दर्पण होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा कि दाढ़ी बनाने में हम अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। ठीक, आपका दूसरा सवाल है फ्रेंड्स यहाँ पे, गोलीय दर्पण में फोकस और वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध क्या है। यहाँ पे आपका चार ऑप्शन दिया है। फ्रेंड्स, आप सीधे याद रखिएगा, जो फोकस होता है वक्रता त्रिज्या के बीच में संबंध क्या होता है। आपको पता होगा कि फोकस को एफ से दिखाते हैं और वक्रता त्रिज्या को आर से। जो फोकस होता है वक्रता त्रिज्या का आधा होता है, ये इसमें संबंध होता है। इस संबंध को आप याद रखिएगा और इस पे आपका न्यूमेरिकल भी पूछता है आपके बोर्ड के एग्जाम में। फ्रेंड्स, जब इसमें से आप ऑप्शन देखेंगे तो सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी ऑप्शन सही है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का सवाल क्या कर रहा है कि अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से होकर जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे ये आपके सामने अवतल दर्पण क्या है, ये अवतल दर्पण, ठीक है, ये आपका मुख्य अक्ष है, यहाँ पे आपका ध्रुव होता है और यहाँ पे आपका फोकस एफ है और यहाँ पे मान लेते हैं वक्रता त्रिज्या क्या है आपका, वक्रता केंद्र सी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सी को वक्रता केंद्र दिखाया गया है, एफ को फोकस है और पी ध्रुव है, ठीक है। आप समझ में आ गया होगा सी, एफ और पी का मतलब क्या है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब कोई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है, ठीक है, इस प्रकार से मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगी, दर्पण से परावर्तन होने के बाद किस बिंदु से होकर जाती है, तो मुख्य फोकस से होकर जाती है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ठीक है।
चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है चौथे नंबर का। देखिए क्या है कि किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु का छोटा और सीधा प्रतिबिंब बनता है, दर्पण होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा है प्रश्न को आप ध्यानपूर्वक पढ़िए, क्या कर रहा है एक बार और पढ़ के बताते हैं आपको कि किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी, भी रखने से वस्तु का छोटा और सीधा प्रतिबिंब बनता है तो दर्पण कौन सा होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ऑप्शन दिया है उत्तल दर्पण होगा, अवतल दर्पण होगा, या समतल दर्पण होगा, या समतल उत्तल दोनों होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सीधे सीधे याद रखिएगा कि वस्तु को कहीं पे भी रखा जाए, यदि आपका प्रतिबिंब सीधा बन रहा है और वस्तु से छोटा बन रहा है, ठीक है, तो ये कंडीशन जो आता है आपका केवल व केवल आपका उत्तल दर्पण में आता है। कौन से दर्पण में? उत्तल दर्पण में। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि सीधा बनता है और छोटा बनता है, वस्तु का प्रतिबिंब आभासी बनता है, तो ये केवल एक ही कंडीशन होता है, वो होता है अवतल दर, उत्तल दर्पण में। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को अपवर्तन अपवर्तन पढ़ाए हैं, तो इसमें आपको बताना है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे सीधे याद रखिएगा, प्रकाश के दो नियम है। कितने हैं प्रकाश के अपवर्तन कितने नियम हैं? दो। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं छठवां नंबर का, कि किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर तो उसकी फोकस दूरी होगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसका फार्मूला आपको बताए थे कि फोकस वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध क्या होता है। देखिए फोकस को एफ से दिखाते हैं, वक्रता त्रिज्या का आर और इसका आधा होता है फोकस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वक्रता त्रिज्या कितना दिया, 50, यहाँ 50 हो जाएगा, बटा के दो कर लीजिए। जब इसका 50 में दो का भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, 25, और सेंटीमीटर में होता है सेंटीमीटर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, 25 सेंटीमीटर। तो इसमें जब आप ऑप्शन देखेंगे तो कौन सा सही होगा, सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। जितने भी प्रश्न लिए गए हैं सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए क्या है, यहाँ पे सवाल को पढ़िए, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी, ठीक है। आप क्या कह रहा है यहाँ पे कि एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। देखिए क्षमता बराबर होता है P equal to one upon F होता है, आपको पता होगा क्या होता है, P equal to one upon F. अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे एक है, फोकस दूरी मीटर में दिया तो यहाँ वन लेंगे, वन का वन भाग देंगे क्या हो जाएगा एक। तो देखिए अब उत्तल लेंस की क्षमता को किससे हम दिखाते हैं, डायोप्टर, और डायोप्टर को डी से दिखाते हैं, तो कितना हो जाएगा वन डी होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो ऑप्शन था, minus one D plus one D. तो फ्रेंड्स आप हमेशा याद रखिएगा कि जो उत्तल लेंस होता है ना, उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है प्लस में होती है, किसमें होती है, प्लस में। और जो अवतल लेंस होता है उसकी क्षमता माइनस में होता है। समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका कि किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है, ठीक है। आपको बताना है कि जो उत्तल लेंस होता है उसकी फोकस दूरी हमेशा क्या होती है। तो फ्रेंड्स आप हमेशा याद रखिएगा कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा प्लस में होता है और अवतल लेंस कहेगा, देखिए दोनों कंसेप्ट एक ही जगह सीख लीजिए, अवतल लेंस कहेगा, ठीक है, तो अवतल लेंस की फोकस दूरी क्या होता है? माइनस में होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी प्लस में होता है, अवतल लेंस की फो-, फोकस दूरी माइनस में होता है। इसके अलावा क्षमता के बारे में याद रखिएगा, ठीक है। देखिए उत्तल लेंस की क्षमता प्लस में होता है, अवतल लेंस की क्षमता किसमें होता है? माइनस में होता है, और क्षमता को पी से दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो देखिए एक बार और बता देते हैं, उत्तल लेंस की फोकस दूरी प्लस, अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस में होता है। उत्तल लेंस की जो होता है क्षमता प्लस में होता है, अवतल लेंस की क्षमता माइनस में होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे नौवां नंबर का कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, यानी प्रकाश के वेग न्यूनतम किसमें होगा, आपको ये बताना है। ऑप्शन है निर्वात में, जल में, वायु में या कांच में। देखिए फ्रेंड्स प्रकाश का वेग न्यूनतम जो होता है आपका होता है कांच में। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए उपयुक्त नहीं होता है? तो फ्रेंड्स देखिए जल, कांच, प्लास्टिक या मिट्टी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो है लेंस बनाने के लिए हम जल का भी प्रयोग करते हैं, लेंस बनाने के लिए कांच का भी और प्लास्टिक का, लेकिन लेंस बनाने के लिए हम मिट्टी का प्रयोग नहीं करते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब कौन सा होगा? डी वाला, कि लेंस बनाने में हम मिट्टी का प्रयोग नहीं करते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। देखिए फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो साथ में वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है कि काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। देखिए फ्रेंड्स काल्पनिक मतलब होता है, आपको पता होगा इसे काल्पनिक को आभासी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आभासी। और आपको पता होगा कि आभासी जो प्रतिबिंब होता है हमेशा कैसा बनता है? सीधा। आभासी प्रतिबिंब कैसा बनता है फ्रेंड्स? तो हमेशा सीधा बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है कि फोर डी क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी होगी। तो देखिए फ्रेंड्स आपको अभी बताए हैं कि लेंस की क्षमता पी इक्वल टू क्या होता है, वन अपान एफ होता है। इस फार्मूला का प्रयोग तभी करते हैं जब फोकस दूरी मीटर में ये दिया होता है, ठीक है। अब यहाँ से पूछ क्या रहा है, फोकस दूरी पूछ रहा है, तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी को यहाँ पर कर दीजिए वन अपान पी हो जाएगा। अब देखिए आपका यहाँ पे एक चीज़ आंसर में देखिए सेंटीमीटर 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 सेंटीमीटर, यदि सेंटीमीटर में दिया था तो अंश में सौ लीजिएगा और पी का मान कितना दिया चार, तो यहाँ चार ले लीजिए, चार का भाग पच्चीस में सौ में देंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस, ठीक है, सेंटीमीटर हो जाएगा। कितना होगा, पच्चीस सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ में आ गया होगा। यदि किसी भी प्रश्न में फ्रेंड्स आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में उसको जरूर लिखिएगा, ठीक है। देखिए तेरहवां नंबर का क्या है कि फोर डी क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी। देखिए फ्रेंड्स ये प्रश्न दो बार रिपीट हो गया है, अभी इसको समझाए तो इसका सही जवाब कौन सा था, बी वाला, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपका है, यहाँ पे देखिए, देखिए किसी उत्तल लेंस का फोकस कितना है, पचास सेंटीमीटर, तो उसकी क्षमता होगी, ठीक है। अब क्षमता पूछ रहा है तो पी इक्वल टू क्या होता है, वन अपान एफ, और इस फार्मूला का प्रयोग तभी करते हैं जब फोकस जो मीटर में दिया होता है। यदि आपका सेंटीमीटर में दिया होगा फोकस तो यहाँ पे ऊपर में अंश में सौ लेते हैं और यहाँ पे एफ को सेंटीमीटर में लेते हैं। इतना कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका दिया है सौ, एफ का मान कितना है पचास सेंटीमीटर, पचास से कटेगा कितना आ जाएगा दो, और क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है तो टू डी हो जाएगा, कितना होगा टू डी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब ऑप्शन में आप ध्यान से देखेंगे तो माइनस टू डी है प्लस टू डी है, तभी आपको ऊपर कंसेप्ट बताए हैं फ्रेंड्स कि जो उत्तल लेंस होता है उसकी जो क्षमता होता है किसमें होता है, प्लस में होता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, डी वाला, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है पंद्रह नंबर का कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। आपको बताना है कि समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है, वास्तविक बनता है, काल्पनिक बनता है, दोनों बनता है, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो समतल दर्पण होता है ना, समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है हमेशा कौन सा बनता है, काल्पनिक। अब फ्रेंड्स देखिए प्रश्न में कभी चेंज भी कर देता है, काल्पनिक के जगह आभासी लिखा होता है। क्या लिखा होता है, आभासी। तो काल्पनिक का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, आभासी भी होता है। साथ में इस चीज़ को आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है सोलह नंबर का कि जब प्रकाश किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है, ठीक है। अब ध्यान से प्रश्न को पढ़िए, जब प्रकाश हवा से कहाँ प्रवेश कर रहा है, कांच में। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका यहाँ से ये अभिलंब होता है, ये मान लीजिए वायु है, क्या है, वायु, ठीक है, ये है आपका कांच। ध्यान समझिए, प्रकाश किरण जब वायु से कांच में आता है तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि अभिलंब की ओर क्या करता है, झुक जाता है। जब प्रकाश वायु से कांच में प्रवेश करता है तो अभिलंब की ओर झुक जाता है। तो चलिए इसमें अब ऑप्शन देखते हैं, अभिलंब से दूर हटता है तो ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा, अभिलंब के निकट आता है तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि अभिलंब के निकट आ रहा है ना, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। सोलह नंबर तो हो गया आपका। अब चलिए अगले नंबर का सवाल क्या है देख लेते हैं।
सत्रह नंबर का कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है, क्या होता है? यानी उसमें कहने का मतलब सीधा सीधा है कि कौन सा लेंस प्रयोग होता है। उत्तल लेंस होगा, अवतल लेंस होगा, उत्तल दर्पण होगा या अवतल दर्पण होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, जो फोटोग्राफी कैमरा होता है ना, तो उसमें कौन सा लेंस प्रयोग होता है? उत्तल लेंस। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है अट्ठारह नंबर का कि साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। साइड मिरर का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? जैसे मान लीजिए कि यह क्या है आपका, ऐसे आपका गाड़ी है, ठीक है। साइड मिरर का मगर बगल में ऐसे शीशा लगा होता है ना, जो पीछे का, पीछे की सवारियों को देखा, पीछे की जो गाड़ी है उसको देखने के लिए बगल में जो शीशा लगा होता है वही साइड मिरर होता है, ठीक है। तो इस, इसमें कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन है अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण या उत्तल लेंस या प्रिज्म, ठीक है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा, इसको याद रखिएगा, उत्तल दर्पण। ये पेपर में बहुत रिपीट होता है फ्रेंड्स कि साइड मिरर के रूप में कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं, तो होता है आपका उत्तल दर्पण। समझ में आ गया होगा ना। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है, देखिए क्या है कि किसी माध्यम के अपवर्तनांक म्यू का मान होता है, ठीक है। देखिए sine R upon sine I, sine I upon sine R या साइन आई गुणे sine R, sine I plus sine R. तो फ्रेंड्स देखिए इसको आप सीधे याद रखिएगा, जो अपवर्तनांक म्यू इक्वल टू होता है sine I upon sine R होता है। क्या होता है? ये होता है। ये अपवर्तनांक का कौन सा नियम है आपको पता होगा, दूसरा नियम है, ठीक है, जिसे हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। कौन सा नियम कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहते हैं। तो sine I upon sine R देख लीजिए कहाँ पे है, तो बी वाला ऑप्शन को आप देखेंगे, sine I upon sine R, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अब अगला नंबर का सवाल क्या है आपका कि अवतल लेंस का आवर्धन होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आवर्धन को किससे दिखाते हैं? आवर्धन को यम से दिखाते हैं। यम इक्वल टू क्या होता है? We upon you होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला। यह प्रश्न तो आपको याद होगा कि आवर्धन को यम से दिखाते हैं और इसका फार्मूला क्या होता है? We upon you हो जाता है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे बीस नंबर का तो हो गया आपका सवाल। अब अगला नंबर का सवाल देखते हैं इक्कीस नंबर का, ठीक है। जब इक्कीस नंबर का फ्रेंड्स सवाल देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है आपका कि एक उत्तल लेंस होता है। आपको बताना है कि उत्तल लेंस कैसा होता है। ऑप्शन पर ध्यान से पढ़िए, क्या है? सभी जगह समान मोटाई का, बीच की अपेक्षा किनारे पर मोटा, किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा, इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, जब आप उत्तल लेंस बनाएंगे, देखिए उत्तल लेंस कैसे बनता है, आपको पता होगा कि उत्तल लेंस ऐसे बनता है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि उत्तल लेंस कैसा होता है, तो फ्रेंड्स जब इसको देखेंगे सी वाला ऑप्शन देखेंगे कि किनारे की अपेक्षा बीच में मोटा। देखिए फ्रेंड्स ये किनारा इसका है, तो किनारा क्या है? पतला है, और ये बीच में क्या है? मोटा है, तो किनारे की अपेक्षा बीच में मोटा होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, बाईस नंबर का।
देखिए फ्रेंड्स, जब बाईसवें नंबर का आप देखेंगे तो क्या है, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखेंगे? क्या है, लेंस के मुख्य फोकस पर, या फोकस दूरी के दुगुनी दूरी पर, या लेंस के प्रकाशिक केंद्र तथा मुख्य फोकस के बीच में, या अनंत पर। देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे ध्यान से पढ़ना है कि समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ रखेंगे। तो आप फ्रेंड्स इसको याद रखिएगा, फोकस के दुगुनी दूरी पर। कितना होता है? फोकस के दुगुनी दूरी पर। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है, यहाँ पे देखिए परावर्तन से संबंधित पूछा है। यहाँ पे यहाँ पे कह रहा है कि परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है। तो आपको फ्रेंड्स दो नियम पता है। दो नियम में क्या है कि परावर्तन का नियम में पहला नियम है, क्या है आपको पता होगा। सॉरी दोस्तों, ये कौन सा नियम है आपका? दूसरा वाला नियम है, परावर्तन का सेकेंड वाला नियम है। क्या है कि इसमें आपतन कोण अपवर्तन कोण के क्या होता है, बराबर होता है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? आपतन कोण जो होता है परावर्तन कोण के बराबर होता है। ये कैसे बराबर होता है देखिए, ये आपका है, जब कोई प्रकाश किरण ऐसे आता है तो यहाँ से परावर्तन हो जाता है, यहाँ पे बीच में अभिलंब होता है, तो ये कोण जो होता है इस कोण के बराबर, तो इसे आपतन कोण कहते हैं, इसे परावर्तन कोण कहते हैं। इसलिए आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है कि सर्च लाइट से संबंधित पूछा है कि देखिए चौबीस नंबर का सवाल है कि सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, यानी सर्च लाइट का परावर्तक सतह सतह का मतलब होता है ये देखिए, जैसे ये आपका लाइट ऐसे है, देखे होंगे घर पे लाइट होता है, ऐसे लाइट होता है, ठीक है। तो देखिए ये जो यहाँ पे कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है, तो इसमें फ्रेंड्स आपका होता है अवतल। कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण, ठीक है, इसको याद रखिएगा, अवतल दर्पण। यहाँ पे कौन सा दर्पण होगा फ्रेंड्स? तो अवतल दर्पण, जिसका सही जवाब कौन सा होगा? बी वाला। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। बी वाला करेक्ट था। तो अगला अगला नंबर का सवाल है, देखिए क्या है अगला नंबर का सवाल आपका, ध्यान से देखेंगे कि जब प्रकाश की एक किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पूर्व पथ से विचलित हो जाती है, इसे कहते हैं प्रकाश का परावर्तन या प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का विक्षेपण या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, कहने का मतलब ये है कि जब देखिए ये माध्यम एक एक माध्यम है, कह रहा है कि एक प्रकाश किरण एक माध्यम से जब दूसरे माध्यम में जाता है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाता है, कभी अभिलंब की ओर झुक जाता है तो कभी अभिलंब की दूर हटता है। तो इस नियम को क्या कहते हैं? इस नियम को अपवर्तन कहते हैं। कौन सा नियम है? प्रकाश के अपवर्तन का नियम। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके 25 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके पेपर में ये सभी प्रश्न रिपीट हो चुके हैं और 2024 में आने वाले बोर्ड की एग्ज़ाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ये सभी प्रश्न कंसेप्चुअल समझ में आ गया होगा। यदि अभी तक किसी भी प्रश्न में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसका जवाब हम जरूर देंगे।
और फ्रेंड्स, यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।